सो गाइज, सुना दो, सुना दो, आज हम आपके लिए लेका रहे हैं, फाइनली, श्ट्रीक वोर, आप बहुत दिनों साब वेट कर रहे थे, मोगी भाई, यार श्ट्रीक वोर का है, तो यह रही श्ट्रीक वोर लड़ी जाएगी, खतरनाक तरीके से, लेकिन आप लोगो क्य सबसे पहला टैक जो गाइज हम करेंगे, वो करेंगे टाउनल दस पे, सुरुवात करेंगे एकदम नीचे से, और आर्मी हमने बनाई है, जबरदस्त वाली, दस बोलर, दो पैका, दो गोलम, चारविच, और यह वाला बेस है, एकदम मैक्स बेस है, आपको दिखी रहा है, मेरेको भी दिख रहा है, सबसे पहले दो गोलू, फिर दो पैका, दो दो विच उतारेंगे, किंक को भी उतारेंगे, कुछ मिनियन्स भी डाल देते हैं फ़नल के लिए, और बीच में से आएंगे सारे बोलर्स, प्लान तो यह ह सिंगल टार्गेट को निकालना है, पर सिंगल टार्गेट पे कोई जा नहीं रहा है, कुईन भी बाहर जा रही है, मामला गडबड़ा गया भाई, बुरी तरीके से गडबड़ा गया है मामला, सिंगल टार्गेट पे कोई गया नहीं है, चलो फाइनली कुछ बोलर्स गये ह रे जी रे चलन्दो एक और पोईजन डालना पड़ेगा ड्रागन पर ड्रागन मरने का नामीन ले रहा इतने सारे पोईजन वेस्ट होगे और ड्रागन पर ड्रागन मरा ही नहीं है फाइनली ड्रागन भाई साब की गुद्दी तोड़ दिये यहां पर पैक का बिड़रा अब हमारे ड्रागन उससे क्या कहते हैं अपोनेंट के किंग से एक फ्रीज और एक हील बची है जो की स्वैक करने में काम आईगी अलाकि आर्मी थोड़ी सी बटक गई थी पर दिको Ш्टीक तो हमको बनानी है और। स्टीक बनानी है तो लगातार ट्रिपल मारनी पड़ेंगे सारे ही बेसिस को टिफ्रेंट default armies से अटैक करेंगे सारे के सारे ये वाला तो गया और मात्र तेड़ मिनिट के अंदर टाउन होल 10 के बाद चलेंगे अब सिधा टाउन होल 11 पे और इस बार हम इस्तमाल करेंगे अपनी लेजंडरी आर्मी इलेक्ट्रो ड्रैगन्स के साथ सेंटर टाउन होल का बेस है काई सी है दिखी रहा होगा आपको मैं भी बता के क्या ही बेवकुफी कर रहा हूं सीधा टैक दिखाते हैं आपको रेज एक और रेज अरे यार सिंगल टार्गेट ने अमारी उसको पकड़ लिया चलो आट लरी आ गई सारी रेज खतम हो गई है और बेस भी काफियत तक खतम हो गया है पर अब यार एक जगा बची है यह एक अपार्टमेंट बचा है बीबी और यह टेक डाउन होने का नाम नहीं ले रहा भाई इसको निकालने के लिए फ्रीज डालनी ही पड़ेगी सरिफ एक सबो बची है और मातर एक मिनट का टाइम होगा भी अमारे अटेक में और यह वाला बेस तो लग रहागा इस डेड़ मिनट से पहले भी सरेंडर कर देगा वन मैन आर्मी ओपे बोलते सारे अटेक करने यहां पे एक से लेके दस तक सारे ही बेसिस को अलग-अलग अर्मियों से टेक करेंगे सारे के सारे अब इलेक्टरों के बाद कुछ और लेके आऊंगा मैं आपके लिए ठीक है टाउनल 10 भी किया, 11 भी किया अब अगला टेक करेंगे सीधा टाउनल 12 से और इस बार इस्तेमाल करेंगे हम सूपर विच का पहली बार सायद में टेक कर रहाँगा वोर में सूपर विच के साथ और चलो बेस देख लोगा इस यह वाला बेस है वोर बेस है काफी टाइम से देखता है होगे आप इस तरह के बेसिस को सबसे पहले हम उतारेंगे एक तरफ अपना बुड़ा जो की बनाएगा फ़नल यहाँ पे छेद कर दिया है ओडिसी फ़नल बन जा है तो फिर हम अपनी आर्मी को डिप्लोई करेंगे यह डार्क स्टोरेज तक तो निकालनी पड़ेगी वरना विच इसके बार आने के चांसेज बने रहेंगे इसके बाद मैं डिप्लोईमेंट करूँगा बाकी के ट्रूप्स का टाइम फेल होने का भी थोड़ा खतरा रहता है इस अटैक के अंदर अब टाइम फेल होएगा तो होए गई पर जो वैल्यू चाहिए वो तो निकालनी पड़ेगी ना बस यह एक बार स्टोरे जाजए स्टोरे जाने के बाद फिर हम अपने आर्मी को डिप्लोई कर सकते हैं किंग को तो मैंने ओल्रेडी कर दिया है अब विचेस उतारेंगे अपनी साथ में क्वीन वॉल ब्रेकर दो कोको लून रेज वोडन अविलिटी एक हैड अंटर पोईजन गाईज यह गलत जा रही है आर्मी हमारी टाउन वोल पे कोन जाएगा कैसे जाएगा समझ में नहीं आ रहा सारी आर्मी बार बग गई है मल्टी तो आ जाएगा यहां पर पर विच्चिज हमारी थोड़ी सी टाउन वोल के पास नहीं जा रही है उसकी टेंसन है कोई नहीं अब तो देखा जाएगा जो होएगा एक जंप मार देते हैं यहां पर एक रेज विच्चिज को भी मार नी पड़ेगी टी एच निकालने के लिए एक हैड़न्टर बचा के रखा मैंने किंग के लिए उसको भी डिप्लोई कर देते हैं टाउन्फेल का खत्रा लग रहा है बाकी तो बेस गाईस अल्मोस्ट खतम होई जाएगा क्योंकि यहां पर दो ये स्टोरिस सी बची हुई है स्पैल से सफिसेंट है डबल फ्रीज और इन्विजिबल स्वैग ही कर दिया किसी काम में तो आएगा नहीं 26 सेकंड का टाइम है वैसे साथ टाइम फिल नहीं होना चीए गाईस टाउन्फोल 10 टाउन्फोल 11 और टाउन्फोल 12 लगातार सारे ट्रिपल मारदी हमने अलग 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 आर्मी हो सब चलेंगे टाउन्फोल 13 की तरफ 10,11,12 हो गया गाईस और अब अटेक करेंगे हम टाउन्फोल 13 पे और वो भी करेंगे क्वीन चार्ज ड्रागन राइडर्स एकदम डिफरेंट डिफरेंट आर्मी लेका है हूँ आज मैं आप लोगों के लिए ये वाला बेस है प्लान तो बनाएं मैंना उल्टा सीधा गाईस एक्जीक्यूट हुडाएगा तो देखते हैं अब क्वीन को टी एच निकालना हमारी यहाँ पे हैवी ड्रामा पड़ेगा यहाँ पे क्वीन के लिए और ड्रैगन्स का हमने डिप्लॉइमेंट उल्रेडी कर दिया है क्योंकि फनल तेयार होगी है ड्रैगन्स के लिए वीन आसानी से टी एच निकाल देगी यहाँ पे दो ड्रैगन बाहर चले गए हैं बाकी तो आर्मी ठीक टाक जा रही है वोडन अबलेटी दे देते हैं पीछे की तरफ बहुत डैमेज है बेस के अंदर लग तीन तीन एर डिफैंस महाँ पे मुझूद है और रोयल चैंपिन हैं भी हमने बचा के रखी है पोच रहों रोयल चैंपिन को डाल वी ना बिना रोयल चैंपिन को रहेगा के ट्रिपल लग तो रहा हो जाएगा रोयल चैंपिन को कही स्वैग ही कर देते हैं फिर और क्या है आज तो बहुत बड़ा प्रो मोड अक्टिवेट हो गया मेरे अंदर जहाँ ट्रिपल हो रहा है जोन सिमर जी आर्मी से कमाल कर दिया मैंने आज और वो भी एक देड़ मिनट के अंदर ही ट्रिपल हो रहे हैं ज्यादा टाइम भी नहीं लग रहा बस सूपर विच वाले टैग में टाइम लगा था क्यूंकि आपको पता ही है सूपर विच थोड़ी स्लो होती है और टाइम लेती है विचार अपना गूमने गामने में यहाँ पर तो रोयल चेंपिन स्वाइक कर दिया हमने मज़ा आगया गाईस यह वाल अटैग करके इसको तो और ज्यादा सीखना पड़ेगा मेरे को सही आर्मी है यह तो नेक्स अटैग करेंगे गाईस हम टाउनल 14 के उपर एक अटैग मैंने टाउनल पाए और लड़ी करने की कोसिस करी मेरे नेट वागया यहाँ पर तो गाईस है तो बरबाद ही हो गया पांच परसेंट पर तो अब मैं अटैग करेंगे रैंक वन प्लेयर के उपर और इस बा आमाल की बात है कि मैं वही नहीं लाया अरे यार क्या पागल आदमियु मैं वही नहीं लाया गाईस का केते हैं लोग लॉंचर बिना लोग लॉंचर के कैसे अटैक होएगा कुछ और करना पड़ेगा बिना लोग लोंचर के तो बड़ा मुश्किल पड़ेगा भाई ए अटेक बोलर्स भी गलत जा रहे हैं पूरे गलत जा रहे हैं सब कुछ ही गलत जा रहे है कुई ना अपनी एक कंपार्टमेंट में जा रहे हैं बोलर्स लग जा रहे हैं सब गलत गलत हो रहा है गाईस लोग लोंचरी निलाया तो यही होना था अब तो टाउन ओल भी कैसे निकलेगा समझ में नहीं आ रहा अटेक पर क्लिक कर दिया और आर्मी देखी नहीं बताओ अब अकेले किंग को इतना डिफैंस निकालना है पिचारे के पास अबिलिटी तो है पर क्या ही कर लेगा अकेले अबिलिटी के अंदर सिंगल टार्गेट इन फर नो जान निकाल देगा किंग की तीन एड अंटर तो उटा रहे हैं पर यह देखो गाईस ट्रिपल तो होनी पाएगा बिना लोग लूंचर के गाईस अच्छा वड़ा ट्रिपल की श्टीक चल रही थी हमारी श्टीक खराब हो जाएगी यहां पर 94,56 जितना भी होएगा उतना ही होएगा यह इसके आगे तो क्या ही जाएगा एड अंटर भी निकालने की कोशिस कर रहा है लोग लूंचर हो जाता तो अराम से ट्रिपल हो जाता इतना मुश्किल बेस था निया एक दम एजी बेस था पर क्या करें गाईस जब किसमत में लिखिया हो आपके गोड़े फिर कहां से मिलेंगे आपको आज का आखरी अटेक गाईस ठीक है नीचे वाले बेस तो में उड़ा ही दूँगा जो करेंगे हम करेंगे अब टाउनोल 14 के उपर जिसके उपर हमारा नैट बाग गया था क्वीन चार्ज मास होग रेडर्स यह वाला बेस है बहुत पुराने किसम का यह बेस है डबल एड़ेंटर उतार दी हमने क्वीन की एल्प के लिए ताकि क्वीन अराम से यहां पर सफाया कर सके विचीज ला रख्यां भाई सीची के अंदर इसने तेज चल रहा है बंदा बॉट टाइम ले रहे है क्वीन विच को मारने में पर चलो फाइनली सीची टेक डाउन हो गया एक रेज ओर लगेगे भी पता नहीं ट्रिपल होएगा कि नहीं होएगा देखो गाइस में और को ज़्यादा आती नहीं वाली आर्मी पर ट्राय कर रहे है तो इन जा रही है एक गलत कंपार्टमेंट की तरफ यहां पर वॉलबेक करना पड़ेगा एक रेज देनी पड़ेगी क्वीन को एक बेबी ड्रागन यहां पर उतारेंगे एक और वॉल बिरेक करेंगे और यह करेंगे और उसके बाद गाईस यहां से आएंगे हमारे होग राइडर्स वोर्डन एविलिटी के साथ वो इनके एविलिटी भी देनी पड़ेगी एक हील डाल देते हैं दोग राइडर पता नहीं क्यों बचा लिए मैंने गाईस बच गई होंगे गलती से बचाई नहीं है प्रीज सब अटरम सटरम हो रहा है का इसको समझ में नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है वो मतलब अटेक के अंदर पर ठीक चल रहा है ऐसा लग रहा है कि होई जाएगा ट्रिपल लो भाई थोड़ी बहुत मिस्टेक्स हुई गाईस अटेक में पर अभी तो स्रिफ टाइम फेल के सिवा कुछ और नहीं हो सकता है यहाँ पर टाइम फेल भी नहीं होएगा रोयल चैंपियन पहुच गई है मार्किट में और यहाँ पे उतार दी जाएगी इस बेस की खाल आसानी से और वोर्विंड श्ट्रीक अमारी बढ़ेगी जरूर आगे की तरफ साथ से आठ हो जाएगी अब यहाँ पे हमारी क्रेजी उनिट की वर्विंड श्ट्रीक बचे होए तब नीचे के गाईस बच्चे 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 बेसे उनको तब उड़ाई देंगे तो बस गाईस आज की वीडियो में रहेगा इतना ही अमीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आयोगी पसंद आयोगी तो लाइक जरू करना चैनल पर पहली बार आयो सब्सक्राइब कर देना मैं मिलता हूँ आप लोगों से बहुत जल्द एक और सांदर वीडियो में तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें साथ में ध्यान रखें अपने प्यारे माता पिता का भी बाई